देखकर ऐलान कर रहा हूं कि इंशाअल्लाह ताला विधानसभा का भी चुनाव लड़ेंगे।
आप क्यों नहीं कहते उत्तर प्रदेश में आम आदमी पार्टी चुनाव लड़ रही है कि ये बी टीम है? आप क्यों नहीं कहते कि Madhyapradesh में जाके बीएसपी चुनाव लड़ रही है वो बी टीम है? आप गुजरात में क्यों नहीं कहते कि आम आदमी पार्टी ने वहाँ जनाधार बिछाने की कोशिश की है? उत्तराखंड में आम आदमी पार्टी ने जनाधार बिछाने की अपना कोशिश की है, उसे क्यों बी टीम नहीं कहते? उनके लिए आप कहते हैं कि विकल्प तैयार हो रहा है, लेकिन AIMIM अगर कहीं पर अपना जो है कैंडिडेट खड़ा करती है तो उसको कहते हैं बी टीम है। अगर आप चुनौती देना चाहते हैं तो आप मुद्दों के साथ चुनौती दीजिए, वो होती है राजनीति। ये आरोप से काम नहीं चलने वाला है।
नमस्कार आदाब, मैं हूं आपके साथ अल्फराज और आज बात करेंगे असदुद्दीन ओवैसी के Madhyapradesh में सात पार्षदों के जीतने के बाद 50 कांग्रेसी नेताओं ने AIMIM ज्वाइन कर ली है। इसे किस तरीके से देखते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं Aqil Raza, हमारे सहयोगी, उनसे बात करेंगे। Aqil Raza, Madhyapradesh में अभी बीते दिनों पहले ही पार्षद सात असदुद्दीन ओवैसी ने Madhyapradesh में जिताए हैं। अब उसके बाद कांग्रेस के जो एक्टिव कार्यकर्ता थे, करीब 50 लोगों ने कांग्रेस को छोड़कर AIMIM पार्टी ज्वाइन की है। किस तरीके से देखते हैं?
बिल्कुल अल्फराज, जिस तरह से अभी हाल ही में पहली बार असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी जो AIMIM है Madhyapradesh के किसी भी चुनाव में उतरी है, इसको गौर करने की ज़रूरत है। और पहले ही चुनाव में सात पार्षद जीतना, सिर्फ खाता नहीं खोलना कहा जा सकता है इसको, सात पार्षद जीतना अपने आप में बड़ी बात है। और उसके ठीक चार या पाँच दिन बाद या हफ्ते भर बाद एक बड़ी खबर आना ओवैसी के लिए कि पचास कार्यकर्ता, वो कार्यकर्ता जो कांग्रेस के लिए काम करते थे, उन्होंने ओवैसी को मजबूत करने के लिए AIMIM का दामन थामा। और ये पचास कार्यकर्ता जो शामिल हुए हैं, अब सोचिए कि उनका जो जनाधार है, यानी AIMIM का Madhyapradesh में जो जनाधार है वो कितना बड़ा होगा, क्योंकि जीत की खुशी अब तक शांत नहीं हुई थी। जो जो खुशी Madhyapradesh में AIM के कार्यकर्ता, नेता, वर्कर उनके मना रहे थे, वो अभी शांत नहीं हुई थी, उन्हें दूसरी खुशी मिल गई। और इस खुशी को देखा जा रहा है कि Madhyapradesh में जो आगामी चुनाव है उस पर जो है असदुद्दीन ओवैसी की निगाहें हैं। कह चुके हैं कि वो चुनाव लड़ेंगे और उसके लिए पार्टी काम कर रही है और उस काम का नतीजा आपको आपके सामने रिजल्ट के तौर पर आ चुका है। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि ये एक बड़ी कामयाबी है ओवैसी के लिए, इस वजह से भी क्योंकि चुनाव ज़्यादा दूर है नहीं। ऐसे में इन कार्यकर्ताओं को देखकर हो सकता है कि अभी आगे और कुछ हो, ऐसे कार्यकर्ता हों जो ओवैसी के साथ जुड़ना चाहें, और हो सकता है कि वो इस तरह से जो जो ज्वाइनिंग हो रही है उससे AIMIM को Madhyapradesh में एक बड़ी कामयाबी मिले।
बात हुई Madhyapradesh की। Madhyapradesh में एक तरफ 50 कार्यकर्ता कांग्रेस को छोड़कर AIMIM ज्वाइन कर लेते हैं। बात करें अगर बिहार की, तो बिहार के पांच नेताओं में से चार नेता AIMIM को छोड़ देते हैं, उनके विधायक उन्हें छोड़कर चले जाते हैं। इसे किस तरीके से?
बिल्कुल अल्फाज, क्योंकि देखो झटका तो है, इसको अगर आप नज़रअंदाज करोगे कि झटका नहीं है, झटका है, लेकिन यहाँ पर देखने वाली बात और गौर करने वाली बात ये होगी कि वो जो छोड़ कर गए हैं वो कौन थे।
क्योंकि वो पहले भी जो है छोड़कर आए थे आरएलडी को, और जिस सीमांचल से वो जीत कर गए हैं उस सीमांचल में असदुद्दीन ओवैसी ने बैक टू बैक रैलियां की थी, उन उन्हें जिताने के लिए उन्होंने अहम भूमिका निभाई थी। और साथ ही साथ जो अख्तरुल ईमान जो प्रदेश अध्यक्ष हैं, अख्तरुल ईमान ने जो भूमिका अदा की थी उसको भूलने की ज़रूरत नहीं है। और अगर वो इन विधायकों के लिए समर्थन लोगों का जुटा सकते हैं, उन्हें जिता सकते हैं, सीमांचल के मुद्दों पर जन, जनता को एकजुट कर सकते हैं, सीमांचल में जो जिस तरह से बाढ़ के हालात रहते हैं, गरीबी के हालात हैं और वहाँ पर जो है अल्पसंख्यक लोग ज़्यादा हैं, और उसमें जाके असदुद्दीन ओवैसी ने उनके जो ज़रूरत के मुद्दे थे उन मुद्दों को उठाया और बताया कि तुम्हारी हिस्सेदारी सरकार में कैसे होगी, और बताया कि तुम्हारे पास तक जो सरकार की सुविधाएं हैं वो किस तरह से आ सकती हैं। जब ये जनता के मन में उन्होंने डाला तब जाकर उनके जो है पांच विधायकों को कामयाबी मिली, उनमें से चार छोड़कर चले गए। लेकिन गौर अब इस बात पे करना है कि जो अभी मौजूदा प्रदेश अध्यक्ष हैं उन्होंने हार नहीं मानी है, क्योंकि उन्हीं के कहने से ये आए थे और अब वो कह रहे हैं कि जैसे पहले मैं गया था और चार को लेकर आया और अब मैं वापस जो है ये चार गए हैं, ये चौबीस को लेकर आएंगे। तो ये अगर चौबीस को लेकर आने का दम भरते हैं तो अपने आप में जज्बाती बात है ये कि हार नहीं मानी है उन्होंने। और उसके बाद से आप देखेंगे चाहे वो सीमांचल के अलग अलग एरिए हों जहां से वो विधायक चुनकर गए थे, वहां की जनता की आवाज़ आप देखें कि वो नाराज़ हैं और वहां पर खुद प्रदेश अध्यक्ष जाकर जनता से मिल रहे हैं और वहां पर उन्हें समर्थन भी मिल रहा है। यानी ये उम्मीद मान के ना चले कि आगे भी यही विधायक रहने वाले, हो सकता है कि पार्टी की तरफ से कोई नया चेहरा हो और जनता उसको वोट दे, तो ये आने वाला वक्त बताएगा।
कहीं ना कहीं अब आगामी चुनाव को लेकर जिस तरीके से देखा जा रहा है कि उत्तर प्रदेश में आगामी नगर निगम चुना, चुनाव है, उसको लेकर भी असदुद्दीन ओवैसी दमखम भर रहे हैं, बातें चल रही हैं, चाहे वो राजस्थान हो या गुजरात में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। कहाँ पर देखते हैं असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी?
देखिए, ओवैसी का जनाधार ज़रूर बढ़ा है, हालांकि उत्तर प्रदेश के चुनावों में कामयाबी नहीं मिली, वोट प्रतिशत बढ़ा, लेकिन जितना बढ़ना चाहिए था उतना भी नहीं बढ़ा। देखिए, उत्तर प्रदेश में जब चुनाव लड़ा था ओवैसी ने तो उत्तर प्रदेश की भूमिका अलग है। राजनीतिक दृष्टिकोण से अगर हम देखें तो उत्तर प्रदेश में जो रीजनल पार्टी है वो हावी हैं नेशनल पार्टियों पर। आप देखें, सिर्फ भारतीय जनता पार्टी का जनाधार ज़रूर मजबूत है, लेकिन कांग्रेस का जनाधार मजबूत नहीं है। तो भारतीय जनता पार्टी के को, को हराने के लिए हमें विकल्प की अगर ज़रूरत पड़ती है तो हम रीजनल पार्टियों की तरफ जाते हैं। इसलिए असदुद्दीन ओवैसी वहाँ पर जो है वोट हासिल करने में कामयाब नहीं रहे, क्योंकि एक लहर मोदी विरोधी या ये कहो कि भारतीय जनता पार्टी या योगी विरोधी लहर के रूप में जो वोट गया वो वोट गया समाजवादी पार्टी को। लोगों को लगता था कि समाजवादी पार्टी जो है वो बीजेपी को सत्ता से बाहर कर देगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। इस वजह से ओवैसी को वोट नहीं मिला। अगर यहीं आप दूसरे राज्यों की बात करें तो जो राजनीतिक दृष्टिकोण है वो बदल जाता है। चाहे वो मध्य प्रदेश हो, दो नेशनल पार्टी है, रीजनल पार्टी वहाँ पर नहीं है हावी, चाहे वो गुजरात हो, दो नेशनल पार्टी है, तीसरी पार्टी अगर थोड़ा बहुत वो आगे बढ़ रही है तो वो है आम आदमी पार्टी और उसके बाद है AIMIM. अगर वहाँ पर जनता विकल्प ढूंढेगी तो कहाँ जाएगी, इस बात को समझने की जरूरत है। विकल्प ढूंढेगी तो वो AIM के पास आएगी, विकल्प ढूंढेगी तो वो फिर इन रीजनल पार्टियों के साथ जाएगी जो रीजनल पार्टी दूसरे राज्यों में हावी रहती हैं, चाहे वो सपा हो, बसपा हो या फिर AIM हो या फिर आम आदमी पार्टी हो, क्योंकि इनका जनाधार बाकी राज्यों में मजबूत नहीं है, यूपी में मजबूत है, बाकी राज्यों में नहीं है। इसलिए गुजरात का जो चुनाव आ रहा है, गुजरात के चुनाव में असदुद्दीन ओवैसी ने पहले ही जो है उनके पार्षद जीत चुके हैं और अब जब विधानसभा चुनाव आ रहे हैं, विधानसभा चुनावों में वहाँ पर पोस्टर के ज़रिए, बैनर के ज़रिए और वहाँ के जो AIMIM के कार्यकर्ता हैं वो मेहनत में लगे हुए हैं अभी से ही। यानी उन्होंने अपनी हार नहीं मानी है, तकसीम ये नहीं सोचा है कि हम यहाँ पर नहीं जीत सकते। उन्हें पूरी उम्मीद है कि वहाँ पर वो जितनी भी सीटें निकालें कम से कम हम अपनी जो मौजूदगी है वो दर्ज कराने में वहाँ की विधानसभा में कामयाब होंगे। और जो चुनाव की तैयारियाँ चल रही हैं उसको देखकर लगता है कि ओवैसी हो सकता है, क्योंकि मध्य प्रदेश में भी ऐसी लग रहा था जब रैलियाँ कर रहे थे कि ये वोट कटवा है, वोट काटने के लिए आ रहे हैं, लेकिन जनता ने उन्हें चुना, पार्षद के रूप में ही चुना, लेकिन चुना। अब वैसी स्थिति हर जगह जहाँ जाते हैं ये कहते हैं कि वोट कटवा के लिए आते हैं, लेकिन ये जो पार्टी है उसको भी उतना ही हक है जितना बाकी पार्टियों को है। ये अपने मुद्दे जनता के सामने रखते हैं, लोग उन्हें चुनते हैं और भेजते हैं। आप देखना।
जिस तरीके से बी टीम का आरोप लगता था वो निराधार साबित होता नजर आ रहा है। वोट बैंक भी बढ़ रहा है असदुद्दीन ओवैसी का और कहा जा सकता है कि आगामी जो चुनाव है उसमें भी कहीं ना कहीं पॉजिटिव रिजल्ट देखने को मिलेगा।
देखिए, बी टीम क्यों क्यों कहें उनको बी टीम हमारी, क्योंकि आप देखिए कि विकल्प के तो बहुत सारी पार्टियां हैं। आप क्यों नहीं कहते उत्तर प्रदेश में आम आदमी पार्टी चुनाव लड़ रही है कि ये बी टीम है? आप क्यों नहीं कहते कि मध्य प्रदेश में जाके बीएसपी चुनाव लड़ रही है वो बी टीम है? आप गुजरात में क्यों नहीं कहते कि आम आदमी पार्टी ने वहाँ जनाधार बिछाने की कोशिश की है? उत्तराखंड में आम आदमी पार्टी ने जनाधार बिछाने की अपना कोशिश की है, उसे क्यों बी टीम नहीं कहते? उनके लिए आप कहते हैं कि विकल्प तैयार हो रहा है, लेकिन AIMIM अगर कहीं पर अपना जो है कैंडिडेट खड़ा करती है तो उसको कहते हैं बी टीम है। अगर आप चुनौती देना चाहते हैं तो आप मुद्दों के साथ चुनौती दीजिए, वो होती है राजनीति। ये आरोप से काम नहीं चलने वाला है। असदुद्दीन ओवैसी की नीतियां कितनी सही हैं, कितनी गलत हैं, उनकी बातों पर जनता को कितना विश्वास है या नहीं है, ये वोट के रूप में पता चलेगा। उनको उतना हक है ना, उनकी पार्टी रजिस्टर्ड है, वो जाकर चुनाव लड़ सकते हैं और चुनाव में वो अपने मुद्दे भी रख सकते हैं। अब वो जनता के हाथ में है, आप कौन होते हो बी टीम कहने वाले या सी टीम कहने वाले? और मुझे लगता है जनता को इस पर फर्क पड़ने वाला भी नहीं है। जिनको ओवैसी की बातों पर विश्वास है वो उन्हें वोट देंगे, बाकी जो और वोटर्स हैं, चाहे वो कांग्रेस के हों, भारतीय जनता पार्टी के हों, वो उन्हें वोट देंगे। देखना ही होगा अभी इनकी ये कितना मजबूत साबित होते हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो एक तरफ जहां असदुद्दीन ओवैसी को बी टीम कहते हैं, तो वहीं अब असदुद्दीन ओवैसी पर लोग सोचने पर मजबूर ज़रूर हैं कि असदुद्दीन ओवैसी को बी टीम क्यों कहा जाए, क्योंकि असदुद्दीन ओवैसी पूरे देश भर में चुनाव लड़ने की बात कर रहे हैं, चाहे वो मध्य प्रदेश हो, राजस्थान, गुजरात है। अब असदुद्दीन ओवैसी किस तरीके से मजबूती के साथ देश भर में चुनाव लड़ेंगे और किन किन पार्टियों को मात देकर अपने वोट बैंक बढ़ाने की बात करेंगे या जनता किस तरीके से देखेगी, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। इस पूरी रिपोर्ट पर आपकी क्या कुछ राय बन रही है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। धन्यवाद।